कि आपको आपने बिल्कुल धूप नहीं देखी, आप पैदल नहीं चली और आज आप इतना करती तो बच्ची काहे के आवेलु धूपवा में, ई लोहिया में काहे के जलत हो, हम तोहरे साथे हई, तू मत जला, तोहे देख के हमें दया आवेले, तो धूप में मत आवल करा। तो हम कहे चाची हम आपके लिए आए हैं, आज हम धूप में जल रहे हैं, जला रहे हैं अपने आप को, तो सिर्फ हम अपनी जनता के लिए कर रहे हैं, ताकि ये जनता समझे कि हाँ कोई हमारी अगर मदद कर सकता है, हम आपके लिए आए तो आप हमारे लिए इतनी मदद करिए कि हमको उस लायक बनाइए। गाँव में जो हमारे यहाँ शिक्षा का जो अभाव है, शिक्षित लोग बहुत कम हैं और उसी की एक देन रही है कि देखिए गरीब होना कोई अभिशाप या पाप नहीं होता है, लेकिन शिक्षित जो व्यक्ति नहीं है और साथ में गरीब हैं, उन लोगों का शारीरिक, मानसिक, आर्थिक हर तरीके से शोषण किया गया है। और शोषण करने के बाद ये हुआ है कि व्यक्ति अपनी बात को कह नहीं पाया है, उसको अगले व्यक्ति ने जैसे चाहा उस तरीके से उसका हर तरीके से शोषण किया गया है। तो हम तो सबसे पहले ये चाहते हैं कि हमारे गांव में जो भी बच्चे हैं अच्छा स्कूल होना चाहिए। ऊपर वाले की कृपा रही, अगर अब मेरा हौसला और बढ़ गया है कि अब मुझे और हर तरीके से होता है ना कि कोई चीज़ जब आसानी से मिल जाती है तो उसकी कीमत नहीं होती है, लेकिन कोई चीज़ जब बहुत परिश्रम के बाद मिलती है तो उसकी कीमत होती है। तो जो है महीने तक जो मैं कभी गांव की गलियों में नहीं घूमी थी।
नमस्कार, मेरा नाम सौरभ उपाध्याय है। उत्तर प्रदेश में इस समय त्रिस्तरीय पंचायत चुनाव जोरों पे है। हम आजमगढ़ मंडल के अंतर्गत रानीसराय ब्लॉक में टेंगरपुर ग्राम सभा में मौजूद हैं। हमारे साथ दाहिने हाथ इस समय टेंगरपुर ग्राम पंचायत से प्रधान पद की उम्मीदवार हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे कि इनका क्या मुद्दा है, किस मुद्दे को लेकर यह चुनाव मैदान में है। अपना सबसे पहले हमारे दर्शकों को परिचय आप दे दीजिए।
मेरा नाम शशिकला श्रीवास्तव है। मैं ग्राम टेंगरपुर और भंगा ग्राम पंचायत हमारी आती है। मैं यहाँ की रहने वाली हूँ और मैं पोस्ट ग्रेजुएशन हूँ। और मेरे लिए यहाँ पर आने का सिर्फ एक ही मकसद था आने के लिए कि हमारे गांव की जितनी भी जनता है, उस जनता में विकास के नाम पे जो है जनता हमारी बहुत असंतुष्ट थी। जनता को बहुत बहुत ज़्यादा निराश थी हमारी जनता कि हमारे गांव में दोनों गांव की जो ग्राम सभा है, टेंगरपुर और भंगा जो है, तो विकास के नाम पे एकदम शून्य है। तो हमारी जनता का जो है स्थिति एक समझ लीजिए एक तरीके से मानसिक स्थिति इतनी दयनीय स्थिति हो गई थी कि जिस कारण मुझे यहाँ पर आना पड़ा। और मुझे ऐसा लगा कि चूँकि हमारे जो पति हैं वो इस समय डिप्टी एसपी सिद्धार्थनगर डिस्ट्रिक्ट और डुमरियागंज में उनकी पोस्टिंग है, सर्किल डुमरियागंज है। तो जब मुझे एहसास हुआ कि हमारे लोगों में जो है एक आर्थिक स्थिति अगर कमज़ोर होती तो समझ में आता है, लेकिन जब मानसिक स्थिति लोगों की दयनीय हो जाती है, जब लोग मजबूर हो जाते हैं हर तरीके से और उनके मन में ये विचार आता है कि हमारा उद्धार कोई नहीं कर सकता है।
चाहूँगा आपके पति जी पुलिस विभाग में बड़े पदाधिक पद पर हैं, फिर भी आपको ऐसा क्या लगा कि आप ग्राम पंचायत में आए और ग्राम प्रधान पद के लिए उम्मीदवारी ठोका, जबकि वह डिप्टी एसपी साहब हैं, तमाम आपका कोई कार्य रुक नहीं सकता, सब कुछ हो सकता है, तो आपको ऐसा क्या लगा, किस दृष्टि से आप चुनाव मैदान में कूदी?
जी, हमको इसलिए ऐसा लगा क्योंकि हमारे गांव में देखिए, जब पुरुष प्रधान, जो जैसे घर का मुखिया पुरुष प्रधान होता है तो वो ही कमज़ोर है, तो महिलाओं की क्या बात कहना। तो महिलाओं की स्थिति आप लोग समझ सकते हैं मेरे बिना कुछ कहे हुए कि महिलाएं तो ये स्थिति चल रही कि जब जो पुरुष लोग हैं अपने अधिकारों को नहीं पा पा रहे हैं तो महिला की स्थिति तो इतनी उससे ज़्यादा नीचे होगी कि महिलाएं तो अपने घर में अपनी बात नहीं कह पा रही हैं, क्योंकि पुरुष समाज में नहीं खड़ा हो सकता तो महिला परिवार के बीच में कैसे खड़ी हो जाएगी। वो अपनी बात को आदमी तब कहता है जब हमारे सामने कोई हमारी बात को सुनने वाला हो। तो जब हमारे गांव की स्थिति ऐसी चल रही कि विकास बिल्कुल किसी तरीके से नहीं हो पाया है और जनता बहुत ज़्यादा निराश हो गई, तो मुझे सिर्फ यही देख के तकलीफ़ हुआ कि ऐसे पद पे रहने हम हैं जिस जगह पे, तो अगर हम जैसे लोग अगर अपने जो है उत्तरदायित्व जो हमारा होना चाहिए उनसे अगर हम दूर भागेंगे कि हम अपनों के लिए अगर नहीं कुछ कर पाए तो हमारा इस पद पे रहना बेकार है। इसलिए हमको ये लगा कि हम अपने गांव वालों के लिए, जो हमारी भी अपनी जन्मभूमि है, तो हमको अपनों के लिए हमें करना चाहिए। और हम इसी उद्देश्य से आए हैं कि यहाँ पर, और महिलाओं के लिए तो हमारी बहुत ज़्यादा सोच है कि हम चाहते हैं हमारे गांव की महिलाएं इतने जागरूक हों और हर महिला इतनी आत्मनिर्भर हो कि किसी भी तरीके की, आज जैसे हमारे समाज में पुरुष और महिलाएं जो हैं वो कंधे से कंधा मिला करके चल रहे हैं।
शिक्षा की बात हम कर लेते हैं तो शिक्षा आप कहाँ से ग्रहण की हैं?
जी जी, हमारी शिक्षा हमारा जो हुआ है, मायका हमारा डिस्ट्रिक्ट फतेहपुर है और फतेहपुर सीकरी नहीं, फतेहपुर है जो कानपुर से आगे पड़ता है, वहाँ हमारे हुआ है। तो वहाँ पर मैंने जो है वहाँ पर रह कर के फतेहपुर में ही हमारा जो वो हुआ है इंटरमीडिएट मैंने वहीं से किया है। उसके बाद हमारा जो है बीए और एमए जो हुआ है ये कानपुर यूनिवर्सिटी से मैंने किया है।
आप बड़े शहरों में रही, इस समय जब चुनावी मैदान में कूदी हैं तो गांव-गांव, गली-गली, खेत खलिहान जाना होता होगा, तो कैसा अनुभव होता है?
अनुभव तो आपको सच बताऊं कष्ट तो बहुत होता है, लेकिन जब जनता के कष्ट को देखते हैं तो हमें अपना कष्ट बहुत छोटा नज़र आता है कि ये जनता, जैसे हम जैसे लोग जिस माहौल में एक घंटे नहीं गुजार सकते हैं, हमारी आवाम, हमारी जनता जो है उस जगह अपना जीवन यापन कर रही है उतने कष्ट में, जहां हम जैसे लोग एक घंटे नहीं रह सकते हैं उस माहौल में, उस परिवेश में। लेकिन हमारे गांव की जनता जो हमारे अपने लोग हैं वो पूरा जीवन यापन उतने कष्ट से पल पल उस कष्ट में गुजार रहे हैं। तो वही देख कर के मेरी अंतरात्मा ने कहा कि नहीं, अपने लिए तो सब कोई बहुत कुछ कर लेता है, लेकिन अगर हम अपने अपनों के काम आ गए, जो हमारी भी जन्मभूमि है, तो अगर हम उसको आगे बढ़ा लेते हैं और पुरुष के साथ साथ जो महिलाएं हैं उनको भी इतना आत्मनिर्भर करना चाहते हैं, इतना आगे बढ़ाना चाहते हैं कि हमारे गांव के भी पुरुषों को ये लगने लगे कि शहरों में ही नहीं, आज हमारे गांव की भी महिलाएं और लड़कियां हैं, जितनी भी बहू बेटियां हैं, इस योग हो जाएं, इतनी आत्मनिर्भर हो जाएं कि ये पुरुषों को भी नाज होने लगे कि नहीं, ये हमारे गांव की भी महिलाएं वो महिलाएं हैं, वो हीरा जिनकी कीमत हम लोग नहीं समझ पाए थे कि आज उनको निखार के इतना आगे लाना चाहती हूँ हर स्तर से, शारीरिक, मानसिक, आर्थिक जो उनका शोषण हर स्तर से आज तक किया गया है, तो अब वो ना होने पाए और पुरुषों को भी ये गर्व महसूस होने लगे कि हमने अभी तक जिस चीज़ पे ध्यान नहीं दिया था, हम खुद को समझते थे कि भाई पुरुष प्रधान होता है, ये माना जाता है, लेकिन आज के समय में महिला और पुरुष जो है एक दूसरे के पूरक हो गए हैं। तो पुरुष महिला के बिना अधूरा है, महिला पुरुष के बिना अधूरी है।
क्या क्या चुनाव में आपका प्रमुख मुद्दा क्या होगा?
हमारा मुद्दा देखिए चुनाव में ये है कि सबसे पहली बात ये है कि गांव में जो हमारे यहाँ शिक्षा का जो अभाव है, शिक्षित लोग बहुत कम हैं और उसी की एक देन रही है कि देखिए गरीब होना कोई अभिशाप या पाप नहीं होता है, लेकिन शिक्षित जो व्यक्ति नहीं है और साथ में गरीब हैं, उन लोगों का शारीरिक, मानसिक, आर्थिक हर तरीके से शोषण किया गया है। और शोषण करने के बाद ये हुआ है कि व्यक्ति अपनी बात को कह नहीं पाया है, उसको अगले व्यक्ति ने जैसे चाहा उस तरीके से उसका हर तरीके से शोषण किया गया है। तो हम तो सबसे पहले ये चाहते हैं कि हमारे गांव में जो भी बच्चे हैं अच्छा स्कूल होना चाहिए और हॉस्पिटल वगैरह होने चाहिए, यानी शिक्षित होंगे लोग, हर चीज़ को जब जानेंगे समझेंगे तो हर चीज़ में सही गलत की पहचान कैसे होती है। जो व्यक्ति
आपका प्रमुख मुद्दा स्वास्थ्य और शिक्षा है।
हाँ, स्वास्थ्य और शिक्षा है हमारे यहाँ सर।
शिक्षा को लेकर क्या आपने रणनीति बनाया है?
हाँ, शिक्षा को लेकर के मैंने ये रणनीति बनाया है कि देखिए ऐसा है कि जो लोग बहुत जागरूक होते हैं, जैसे शहरों में होता है किसी को कहना नहीं पड़ता है, गांव में जब मैं शुरू शुरू में आई तो मैंने देखा कि कुछ महिलाएं ऐसी थीं जो मैंने उनसे कहा कि भाई तमाम सारे मैंने फॉर्म भरवाए, जैसे वृद्धा पेंशन है, विधवा पेंशन है, राशन कार्ड है, इस तरीके की तमाम सारी योजना परियोजना, ये तो तब कोई भी आम व्यक्ति कर सकता है अगर हम करना चाहें तो। तो मैंने कहा तो युवा कि भाई आपको सिग्नेचर करना है, तो उन्होंने साफ कह दिया कि मैडम ऐसा है कि हम पढ़े लिखे तो है नहीं, हम नाम नहीं लिख पाते हैं, हम तो अंगूठा ही लगा पाएंगे। तो अंदर से बहुत ग्लानि हुई हमको कि मतलब ये दो चार आदमी दो ऐसा होता कि ना पढ़ा होता तो मान लेते, लेकिन हमारे गांव की हमने एक आंकड़ा लगाया कि हमारे गांव में आप समझ लीजिए आज की डेट में जबकि हमारा जो है समाज इतना आगे बढ़ रहा है शिक्षा के स्तर पे होकर के, और हमारे गांव की स्थिति ये हो गई है कि हम फिफ्टी फिफ्टी परसेंट में भी नहीं हैं कि हमारे गांव के लोग पचास प्रतिशत पढ़े लिखे हैं तो पचास प्रतिशत अनपढ़ हैं, तो मतलब शिक्षा का अभाव इतना ज़्यादा है। तो मैं ये सोच रही थी कि अब जो लोग बुज़ुर्ग हो गए हैं, ऐसे हो गए हैं, लेकिन जिस वक्त लोगों ने ये मुझसे कहा कि भाई मैडम हम दस्तखत नहीं कर पाएंगे, हम अंगूठा लगा सकते हैं, तो मेरे मन में उसी दिन मैंने ये संकल्प लिया कि मैं अपने गांव के ज़्यादातर सबसे अधिक औरतों को, महिलाओं को उस योग्य बनाऊंगी कि ना उनको अंग्रेजी, कम से कम हिंदी लिखना और पढ़ना आ जाए। क्योंकि तमाम सारी ऐसी घटनाएं हमारे गांव में हुई कि जैसे मनरेगा का कार्ड बनता है, राशन कार्ड बनता है, लोगों को सिर्फ एक शिक्षा की कमी होने की वजह से लोगों को अपने अधिकार नहीं पता चल पाते हैं। अगर लोग पढ़े लिखे होंगे, अगर उनको चीज़ें पता होगी कि ये इस चीज़ पे मेरा अधिकार है, जो सरकार जितनी योजना परियोजनाएँ आती हैं हम गाँव वासियों के लिए आती हैं, तो प्रधान एक माध्यम होता है केवल हम तक पहुंचाने के लिए, एक जरिया होता है प्रधान खाली, ना कि प्रधान जो भी चाहता है हमसे जैसे चाहता है वैसे हमारा मिसयूज कर लेता है, हमारा शारीरिक, मानसिक, आर्थिक करता है, तो हम अपने को बचा नहीं पाते, हमारा एक तरीके से बहुत हमारी हानि हो जाती है। तो इसलिए इस उसी दिन से मेरे मन में मैंने ये तय कर लिया जब पहली बार मैं यहाँ पर आई कि सबसे पहले तो अपने गांव के लोगों को मुझे शिक्षित करना है और बच्चे जितने हैं, क्योंकि चूँकि हमारे यहाँ सरकारी विद्यालय दो हैं।
और एक प्राइवेट है। तो जो सर जी चलाते हैं, हमारे सुधीर चाचा जी जो चलाते हुए इस, इस, उस स्कूल को, लेकिन उसके बावजूद भी उनके प्रयास करने के बाद भी आज भी जनता हमारे यहाँ शिक्षा का बहुत ज़्यादा अभाव है। तो सबसे पहले यही चाहती हूँ कि मैं अपने स्तर से इस विषय में सबसे जोर दूँगी और जब लोग शिक्षित होंगे तो उनको पता होगा कि हमारे लिए हमारे क्या अधिकार हैं, किसी चीज़ उनको जानकारी नहीं है। और रही बात
ये कहा जाए कि आपके ग्राम सभा के लोग सरकारी योजनाओं का लाभ नहीं पा पाए।
जी। नहीं ले पा रहे तो क्यों नहीं ले पा रहे हैं? सिर्फ शिक्षित ना होने के कारण नहीं ले पा रहे हैं। क्योंकि जैसे हम आप पढ़े लिखे हैं, हमको पता चल जाता है, कोई भी योजना परियोजना आती है, हम आप पढ़े लिखे हैं तभी तो उसकी तह तक जाते हैं। हम जानते हैं ये क्या चीज़, इसमें कितना हमारा फ़ायदा है, ये चीज़ हमको कैसे मिलेगी। यहाँ तो लोगों को जो प्रधान जी बता देते हैं या जो लोग भाई जो गाँव के ऐसे लोग होते हैं जो अपने को सर्वे सर्वा समझ लेते हैं, तो आप सर्वे सर्वा समझ कर जनता का हित करिए। लेकिन
क्या प्रधान जी लोग सरकारी योजनाओं का लाभ जनता को नहीं देना चाहते हैं?
जी नहीं देना चाहते आज नहीं, अब ये तो हम नहीं बता पाएंगे कि क्यों नहीं देना चाहते हैं, लेकिन जनता के बीच में जब से मैं छः महीने से आई हूँ, मैंने इस चीज़ को देखा है कि जनता मतलब इसीलिए तो मानसिक स्थिति इतनी दयनीय मुझे नज़र आई कि लोगों ने कहा कि मुझे कॉलोनी चाहिए था, कॉलोनी आया तो भाई साहब कॉलोनी के नाम पे हमसे पैसा लिया गया कि हम आपको कॉलोनी दिला देंगे तो हमको आप पैसा दीजिए, लेकिन पैसा किसी ने सूद में दिया, किसी ने ब्याज में दिया, किसी ने किसी तरीके से दिया, लेकिन उसके बाद भी जनता को कॉलोनी नहीं मिल पाई।
क्यों क्यों नहीं देना चाहते?
तो कहने का मतलब जनता इतना ज़्यादा स्थिति इतनी ख़राब हो गई है। और इसी तरीके से मनरेगा का कार्ड वगैरह बना, उसमें भी यही कंडीशन हो गई। लोगों को जैसे सरकार, आप जान ही रहे हैं कि सरकार जो हमें सौ दिन का रोज़गार सरकार दे रही है, लेकिन जनता को क्या हुआ कि जनता आपको मनरेगा का हमने बना दिया, बनाने के बाद में कार्ड हमारे पास है, आपको हम पंद्रह बीस दिन का रोज़गार प्रधान जी लोगों ने दिया और बाकी जो आपका सौ दिन में अस्सी दिन का पता ही नहीं है जनता को कि क्या हुआ। जनता के मन में केवल यही पता है कि भाई पूरे पाँच सालों में केवल बीस दिन सरकार ने हमसे काम के लिए कहा होगा तो प्रधान जी ने बीस दिन काम कराया, लेकिन उनको जनता को पता ही नहीं कि अस्सी दिन का पैसा हमारा कहाँ चला गया है।
क्या काम लोग बीस दिन करते हैं, पेमेंट अस्सी सौ दिन का कैसे निकलेगा?
नहीं नहीं, तो ये बात सही है, लेकिन कम से कम जब सरकार सौ दिन का रोज़गार हमें दे रही है तो ये प्रधान जी का उत्तरदायित्व तो बनता है ना कि उनको भी दिखाना होता है ना कि सौ दिन का रोज़गार जो है हमको देना है, देना ही देना है। तो हम तो भाई प्रधान तो केवल एक माध्यम होते हैं। तो अगर हम जनता को बीस दिन का दे करके अगर हम अस्सी दिन का रोज़गार नहीं देते हैं, तो अगर जनता आज पढ़ी लिखी होती तो प्रधान जी लोगों से कहती ना कि साहब ये कैसे, हम तो रोज़ टीवी में, समाचार में और उसमें अखबारों में पढ़ते हैं कि जन जो सरकार जितनी अच्छी है कि हमको जो है वो सौ दिन का रोज़गार दे रही है, लेकिन साहब आप तो बीस दिन काम कराए कि हमें पैसा ना दिहल गल हैं, हमसे कामे ना लिहल गल, तो हमारा अस्सी दिन का हिसाब कैसे हुई। ये चीज़ अगर जनता पढ़ी लिखी होती तो समझती कि ना समझती।
यहाँ की जनता से क्या आपकी उम्मीद है इस बार?
तो हमारी अब की ये उम्मीद है कि जनता को देखिए, हमारा सबसे बड़ा टारगेट ये है कि पाँच साल का समय जब इतनी जो है व्यवस्था गड़बड़ हो गई है और विकास के नाम पे कुछ नहीं हमारे गांव की जनता को अभी तक मिल पाया है। तो विकास करना तो खैर है ही है, अपने स्तर से हम अपना पूरा तन मन धन लगा देंगे कि हमारे गांव में हमारी जनता को हर स्तर से जो भी योजनाएं आती हैं उनका पूर्ण लाभ मिले, पूरी तरीके से लाभ मिले। और इस जनता को सबसे बड़ा हमारा आने का मकसद ये है कि हमारी जनता को, भोली भाली जनता को, जो कि गरीब हैं और नहीं वो पढ़े लिखे लोग हैं, उन लोगों को जिस तरीके से बरगलाया गया है, सिर्फ मैं ये चाहती हूँ कि उन जनता को मैं जागरूक करना चाहती हूँ, ताकि मैं अगले पाँच साल बाद रहूँ या ना रहूँ, लेकिन मेरी जनता इतना जागरूक हो जाए कि अब आने वाले पाँच साल के बाद कोई भी व्यक्ति, चाहे कोई भी व्यक्ति प्रधान बने, लेकिन जनता का जो आज तक होता चला आया है कि शारीरिक, मानसिक, आर्थिक शोषण किया गया है, तो अब हमारी जनता का कोई शोषण ना कर सके किसी भी तरीके से।
उन लोगों को आप सारा सरकार की योजनाओं को बता देंगे, उनका अधिकार बता देंगे।
जी बिल्कुल बिल्कुल बिल्कुल, हर अधिकार उनको बताना चाहते हैं, हर चीज़ों को उनको कराऊंगी, यहाँ तक मेरा प्रयास रहेगा। और लो, लोग मेरे, जब से मैं आई हूँ लोगों को बहुत मुझसे उम्मीदें हो गई हैं और गांव में भी तमाम तरीके की राजनीति पहले चलती थी, कुछ चीज़ें।
कितने कितने प्रत्याशी आपके गांव में हैं?
देखिए, हम मैं शुरू शुरू में जब आई तो टोटल ग्यारह प्रत्याशी थे, ग्यारह में भंगाहा से लोग थे और यहाँ टेंगरपुर से थे। लेकिन फिर लोगों को जो भी चीज़ें समझ में आई, हम लोगों ने एक बातचीत करके आपस में, किसी को प्रश्न नहीं किया गया, लेकिन एक सामूहिक बातचीत, एक मीटिंग छोटी सी रखी गई। ये किया गया कि अगर हम लोग एक साथ होकर के कोई अच्छा काम कर सके, जो व्यक्ति भी इस लायक हो कि जो हर तरीके से जनता को उसके अधिकारों को दिला सके और जनता को जागरूक करा सके, जनता जिसको लाइक करे, जो हर स्तर से इस जगह पे हो कि वो जनता कहीं से भी वो मतलब रुष्ट ना होने पाए, जनता की हर स्तर से मदद की जा सके। अगर कोई भी व्यक्ति ऐसा होगा तो उसको चयन कर लिया जाता है। और मेरा बहुत बड़ा सौभाग्य है कि ऊपर वाले का बहुत बड़ा आशीर्वाद है कि ग्यारह प्रत्याशियों में से आज की डेट में सिर्फ तीन प्रत्याशी हमारे भंगाहा और टेंगरपुर से मिला करके हैं।
उस तीन में से कितनी महिलाएं, कितने पुरुष हैं?
आ, नहीं, अब, अब ऐसा है कि महिला सीट आई, सामान्य सामान्य महिला सीट है तो महिला ही होंगी।
अच्छा, महिला सीट है, सभी लोग हैं।
जी जी, तो तीन लोग हैं, क्या कहते हैं कि भंगाहा से एक लोग हैं और इसके बाद में दो महिलाएं हम लोग यहाँ से हैं, टेंगरपुर से हैं। तो ये चीज़ें हुई। बाकी जितने ग्यारह प्रत्याशी थे तो ये तो बाद में आए जो तीसरे थे, तो बाकी जब शुरू में आई तो ग्यारह थे और नौ लोग हमारे साथ हो गए। अभी पर्चा भरने के दिन एक प्रत्याशी मतलब अटेंडम आ गए जैसे। तो अब यही चीज़ हुआ है। तो अब लोगों ने कुछ भी समझा या ऊपर वाले की कृपा रही, अगर अब मेरा हौसला और बढ़ गया है कि अब मुझे और हर तरीके से होता है ना कि कोई चीज़ जब आसानी से मिल जाती है तो उसकी कीमत नहीं होती है, लेकिन कोई चीज़ जब बहुत परिश्रम के बाद मिलती है तो उसकी कीमत होती है। तो जो है महीने तक जो मैं कभी गांव की गलियों में नहीं घूमी थी, मुझे नहीं पता था, और जिस पद पे मेरे पति हैं, मैं जिस जगह पे हूँ, तो उस जगह पे मैंने जनता को बहुत मतलब ज़मीनी स्तर से उतर के मैंने जनता के बीच में मैं गई, मैंने देखा कि हमारी जनता इतना ज़्यादा कष्ट में है, इतना ज़्यादा तकलीफ़ में है कि मतलब शारीरिक, मानसिक, आर्थिक हर स्तर से जनता। और शुरू शुरू में तो मैं आपको बताऊं, जनता ने यहाँ तक कहा कि हमें विकास से कोई मतलब नहीं है।
जनता ने कह दिया।
अब उसके उसके पीछे का कारण आपको मैं बताती हूँ, जनता ने ऐसा क्यों कहा। क्योंकि जनता को अभी तक कोई ऐसा व्यक्ति रहा ही नहीं ये बताने, समझाने, दिखाने वाला कि भाई काम होता तो जनता ऑटोमेटिक देखती। ठीक है, पढ़ा लिखा व्यक्ति ना होना एक अलग बात होती है, लेकिन आँख से अगर कोई विकास होता हमारे गांव में, हमारे गांव में लाइट की अच्छी व्यवस्था होती, नालियाँ होती, सड़कें होती, विद्यालय होते, हॉस्पिटल होते, लोगों को रोज़गार मिलता, ये सारी जो एक एक सामान्य जो चीज़ें होती हैं, व्यवस्थाएँ होती हैं, जैसे आज की डेट में इतनी जब हमारी सरकार इतनी अच्छी अच्छी योजना परियोजना हमारे हर गाँव को दे रही है सरकार, तो बाकी गांव जैसे आगे बढ़ना है तो जरूर थोड़ी है कि जो पढ़ा लिखा वही समझ पाएगा। ये चीज़ें तो सामान्य चीज़ें जो सबको दिखाई देंगी, अपने आप समझ में आएंगी।
विकास होगा तो गांव आदर्श गांव होगा।
हाँ, बिल्कुल आदर्श गांव होगा और हम यही आदर्श गांव बनाने के लिए हर स्तर से, और मुझे पूरा विश्वास है मेरी जनता पे। छः महीनों से जैसे मैंने जाड़ा, गर्मी, बरसात मैंने देखा, मैं गली गली गई, मैं ज़मीनी स्तर पे उतर कर मैंने लोगों को देखा और आज मुझे पूरा विश्वास भी है कि मैं आपको बताऊं कि नब्बे परसेंट जनता तो मैं श्योर कर सकती हूँ कि हमारे साथ है। और ये समझ लीजिए बहुत उम्मीदें लोगों को मुझसे हो गई हैं कि आप पहला बार ऐसा कोई प्रधान आया कि जो कि हमको हमारी इतनी मतलब नज़दीक से हमारी तकलीफ़ों को सुनने और समझने वाला।
सुबह सुबह की दिनचर्या कब बजे आप चुनाव में निकल जाती होंगी?
मैं यहाँ से सात से साढ़े सात बजे के बीच में सुबह से निकल जाती हूँ और इसके बाद में इस समय कटिया वटिया का समय चल रहा है, तो दोपहर में भी मैं जाती हूँ। आज ही मैं दोपहर में गई थी। लोग मुझको देख करके दया करते हैं, दया भाव ये दिखाते हैं कि मैडम ये बताइए, हम लोग तो इतना मतलब रमे हुए हैं, गांव देहात में रहते हैं, हम महिलाएं कटिया करते हैं, गांव के काम करते हैं, खेती बाड़ी करते हैं, घर के भी काम करते हैं, लेकिन आप जैसे पद पे रही हैं कि आपको आपने बिल्कुल धूप नहीं देखी, आप पैदल नहीं चली और आज आप इतना करती तो बच्ची काहे के आवेले धूपवा में, ई लोहिया में काहे के जलत हो, हम तोहरे साथे हई, तू मत जला, तोहे देख के हमें दया आवेले, तो धूप में मत आवल करा। तो हम कहे चाची हम आपके लिए आए हैं, आज हम धूप में जल रहे हैं, जला रहे हैं अपने आप को, तो सिर्फ हम अपनी जनता के लिए कर रहे हैं, ताकि ये जनता समझे कि हाँ कोई हमारी अगर मदद कर सकता है, हम आपके लिए आए तो आप हमारे लिए इतनी मदद करिए कि हमको उस लायक बनाइए, हमको वो माध्यम बनाइए।
जनता भी तमाम आप लोगों के पास आती होंगी कि मेरा यह काम रुका हुआ, वह काम रुका, तो उनको कब समय आप दे पाते हैं?
देखिए, जनता के लिए तो एक तरीके से पुलिस विभाग कहा जाता है कि ट्वेंटी फोर आवर्स पुलिस वाले ही रहते हैं, लेकिन मैं अपने मुंह से कुछ नहीं कह रही हूँ। आप अगर कभी मौका अवसर मिले तो आप हमारे गांव की जनता से मिल सकते हैं, तो वो बता देंगे कि मैं भी उसी तरीके से ट्वेंटी फोर आवर्स मैंने किया है, छः महीनों से कर रही हूँ और हमेशा करूँगी। ये प्रधान पद के लिए हमारे लिए कोई मायने नहीं रखता है। मैं चाहती हूँ हमारे गांव की जनता से हमारा इतना प्यारा और इतना अटूट संबंध हो जाए और जनता हमारी इतनी जागरूक हो जाए, एक मिसाल कायम हो जाए कि नहीं कोई महिला ऐसी आई थी हमारे बीच में जो वाकई हर स्तर से उसने हमारा दुख सुख समझा। और अगली बार दूसरा कोई आएगा तो ना जाति ना पात ना ऊंचा ना नीचा, लोग उसकी योग्यता देख करके, केवल प्रधान की योग्यता को देख करके कि जो हर स्तर से हमारे लिए मददगार होगा, जो हमारा जो एक तरीके से कहा जाता है कि जो हमारे लिए खड़ा हो जाएगा हमारे हर दुख में सुख में, और जो सरकार देती है हर योजना परियोजना को हम हमसे हमको दिलाएगा, तो उस व्यक्ति को हम व्यक्ति की योग्यता को देख करके देंगे, ना कि जैसे आजकल चला आया है भाई आप लोग भी हर जगह जा रहे हैं, इंटरव्यू बहुत सारा ले रहे हैं, अब तो प्रधान पद जो हो गया है, तो मैं भी शुरू शुरू में आई, मुझसे भी लोगों ने कहा कि भाई आप सीओ साहब की औरत हैं, आपको प्रधान पद की क्या आवश्यकता है, आप क्यों प्रधान पद के लिए, आपको क्या आवश्यकता है।
जी जी।
तो मैंने उस जनता को ये जवाब दिया, देखिए क्योंकि प्रधान पद जो होता है वो प्रधान का मतलब होता है कि जनता का प्रतिनिधित्व, जो जनता का प्रतिनिधित्व करता है, जनता जो है उसको अगर इकट्ठा करती है, अगर लाती है बीच में, तो सिर्फ एक आप माध्यम होते हैं, हैं। लोगों ने कहा इतना पैसा आता है उतना पैसा आता, मैंने कहा पैसा किसके लिए आता है, पैसा हमारी जनता के लिए आता है, हैं। और भाई प्रधान का जो वेतनमान होता है, अगर वो है, अगर आदमी उसमें संतुष्ट है और अगर वो वाकई चाहता है तन मन धन से हम अपनी जनता की सेवा करना चाहते हैं, तो आदमी कर सकता है।
सेवा करें।
तो ये पैसा जो आता है वो प्रधान के लिए नहीं आता है, वो पैसा जो आता है वो हमारी जनता के लिए आता है।
जो सरकार की योजनाएं हैं अगर वह जन जन तक पहुँचे तो गांव की समस्याएं दूर हो सकती हैं, तो लोगों की और आम जनता की समस्याएं दूर हो जाएंगी स्वास्थ्य शिक्षा को लेकर।
जी। जी। जी बिल्कुल दौड़ नहीं देखिए, हाँ भाई कोशिश पूरी तरी पूरी कोशिश रहेगी कि हमारी हर स्तर से कि जितनी योजनाएं परियोजनाएं आती हैं उनको भी कराया जाए। जैसे हमारे यहाँ चलता है जो आपका सेल्फ हेल्प ग्रुप होता है, जो महिलाओं के लिए होता है, जो हाँ जिसको समूह बोलते हैं, स्वयं सहायता समूह जो होता है, उसमें भी अपने महिलाओं को बहुत हम जोड़ना चाहते हैं।
समूह जिसको कहते हैं।
बीसी समूह होता है, स्वयं सेवा सहायता समूह होता है, तो इस वजह से मैं ये चाहती हूँ कि कम से कम महिलाएं इतना जागरूक हो जाएं और अपने स्तर से। और मैं ये चाहूँगी कि हमारे ही गांव में जैसे अभी मैंने खोल रखा है अपने घर पे ही, मैंने देखी इस चुनावी दौरान में, जबकि जो भी प्रत्याशी खड़ा होता है देखिए तो उस प्रत्याशी के दिमाग में केवल टेंशन चुनाव का रहता है, लेकिन मेरे दिमाग में वो टेंशन नहीं है, क्योंकि मैं छः महीने से जनता के बीच में मतलब उतर चुकी हूँ और जनता के दिलों के बहुत करीब पहुँच चुकी हूँ।
जी।
मतलब नब्बे परसेंट जनता मेरे साथ है। मुझे पूरा यकीन है कि जनता को इतनी उम्मीदें हैं, जनता की उम्मीद और दुआएँ हैं, लोगों ने मेरे लिए बहुत प्रार्थनाएँ की हैं, बहुत सारी मन्नत मान के रखी हैं, तो कुछ तो उन्हें मुझ में नज़र आया होगा। तो चलिए वो तो बात की बात है कि क्या करूँगी कैसे करूँगी, लेकिन उम्मीद तो जनता को जगी है जो आज तक लोगों ने शुरू में आई, लोगों ने कहा मुझे विकास से कोई मतलब नहीं है।
हम्म।
इसी जनता ने छः महीने पहले मुझसे कहा था कि मुझे विकास से कोई मतलब नहीं है, हमको तो भैया हमारे यहाँ इतने लोग हैं और लोग मदद कर देते हैं किसी भी स्तर से, आर्थिक स्तर से, किसी स्तर से, तो भैया हम लोग जा कर के वोट दे देते हैं। अब आप हमारी बात समझ गए होंगे।
हमसे इन्होंने बात किया है और बातचीत करने के लिए आपको धन्यवाद। हमारे शुभकामनाएं।
धन्यवाद, नमस्ते।
CIB INDIA NEWS की सभी खबरों को देखने के लिए लाल रंग की बटन को दबाकर चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, घंटी जरूर दबाएं ताकि हमारी सभी खबरों के नोटिफिकेशंस आप तक पहुंचते रहें।